Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BIRLA SOFT SHARE के ऊपर। BIRLA SOFT SHARE में हम लोगों को क्या करना चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, स्टॉक ने रिसेंटली हाई लगाया था eight hundred and sixty one rupees eighty five पैसे का in the month of February. First week of February, six of February को जो है स्टॉक ने अपना ऑल टाइम हाई लगाया था और उसके बाद से अगर देखेंगे तो स्टॉक जो है तकरीबन 34% नीचे आ चुका है, 600 के लेवल पे आ चुका है। ऑलमोस्ट 298 पॉइंट स्टॉक नीचे ट्रेड कर रहा है। तो फिर हम लोगों को क्या करना चाहिए स्टॉक में, आखिर हम लोगों को क्या करना चाहिए, क्योंकि काफी लोगों के पास स्टॉक है और स्टॉक ऊपर के लेवल पे भी बहुत से लोगों के पास है, तो इस स्टॉक में हम लोगों को क्या करना चाहिए इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। चलिए पहले कुछ फंडामेंटल पॉइंट्स के ऊपर बात कर लेते हैं, फिर हम लोग टेक्निकली भी बात करने वाले हैं। सबसे पहले अगर यहाँ पे देखेंगे, लास्ट वन मंथ में स्टॉक ने आपको निगेटिव रिटर्न दिया है, 11.67% का स्टॉक ने निगेटिव रिटर्न बना के दिया है। लास्ट अगर वन ईयर की बात करेंगे तो स्टॉक ने 92.15% का एक बहुत ही शानदार रिटर्न बना के दिया है। वो इसलिए क्योंकि स्टॉक ने एक अच्छा ब्रेकआउट दिया था यहाँ पे और हम लोगों ने इसके ऊपर डिटेल एनालिसिस वीडियो किया था जब आपको यहाँ पे ब्रेकआउट आया था, क्योंकि लगातार हम लोग जो है इस स्टॉक को ट्रैक कर रहे थे। यहाँ पे एक अच्छा तेजी हुआ, गिरावट हुआ, यहाँ पे एक रिवर्सल साइन बना और स्टॉक ने बहुत छोटे असल के साथ एक शानदार तेजी यहाँ पे दिया। तो स्टॉक में जो है एक हम लोगों को जबरदस्त तेजी देखने को मिला। इसी वजह से आपको यहाँ पे 92% का एक बड़ा अपमूव जो है लास्ट वन ईयर में देखने को मिल रहा है। ऑल्दो स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से जो है तकरीबन 33%, 34% नीचे ट्रेड कर रहा है फिर भी। तो चलिए अब बात करते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर। सबसे पहला जो यहाँ पे अगर देखेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट वो ये है, जो प्रमोटर का होल्डिंग आपको 40.92 है। एफआईआई ने यहाँ पे मार्च क्वार्टर में अपना स्टेक इंक्रीज किया है, डीआईआई ने अपना स्टेक डिक्रीज किया है और यहाँ पे जो है हम लोगों को पब्लिक का भी स्टेक डिक्रीज होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि जितना डीआईआई और पब्लिक ने आपको सेल किया है एफआईआई ने उतना बाय किया है। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पर्सन है जिन्होंने सेल किया है, वो है आपको अंगन गुहा जी, डायरेक्टर हैं। इन्होंने 75,000 शेयर सेल किया है कब? मई में। तो ये इस मंथ का ट्रेड है जहां पे कि 75,000 शेयर जो है इन्होंने बेचा है। साथ ही साथ एक अनिर्बन ठाकुर जो कि डेजिग्नेट पर्सन है, उन्होंने भी 15,000 शेयर यहाँ पे सेल आउट किया है 631 के लेवल पे। 94 लाख वैल्यू है और यहाँ पे जो है 4 करोड़ 80 लाख 81 लाख का वैल्यू है। तो ये दो इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कंपनी के फाइनेंशियल के ऊपर, तो किसी भी कंपनी में क्या चाहिए? सेल्स इंक्रीज होना चाहिए, नेट प्रॉफिट इंक्रीज होना चाहिए, डेट कम होना चाहिए। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे बिरला सॉफ्ट के ऊपर, सीके बिरला ग्रुप का कंपनी है तो एक अच्छे प्रमोटर के द्वारा बैक किया हुआ है। अगर हम लोग यहाँ पे सेल्स के ऊपर बात करेंगे तो लगातार जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हम लोगों को सेल्स 2018 से ही ऑनवर्ड अगर देखेंगे तो लगातार सेल्स में ग्रोथ ही देखने को मिला है। अगर हम लोग यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करेंगे तो लगातार जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपको इंक्रीज हुआ है। यहाँ पे जरूर 23 में डिप हुआ था, बट वापस से जो है 24 में एक अच्छा रिकवर कंपनी ने किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी जो है एक healthy operating profit margin company यहाँ पे मेंटेन किए हुए है। अब अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पे नेट प्रॉफिट के ऊपर तो 254 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी 2018 में कर रहा था, वो अब 624 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। तो नेट प्रॉफिट में भी एक अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग सेल्स ग्रोथ की बात करेंगे तो 10 ईयर का सेल्स ग्रोथ जो है वो 7% के सीएजीआर से सेल्स ग्रोथ हुआ है। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो आपको 10% के सीएजीआर से हुआ है और स्टॉक प्राइस जो है 21% के सीएजीआर से मूव किया है। अब अगर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर बात करेंगे वो है डेट। तो कंपनी का डेट जो है लगातार आपको मेंटेन्ड है, कंपनी ने अपने डेट को डिक्रीज किया है। इक्विटी कैपिटल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो इक्विटी यहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी टू में जो है आपको बाईबैक हुआ था। 2012 में जो है आपको बोनस इशू हुआ था। डिविडेंड की अगर बात करेंगे तो लगातार जो है कंपनी आपको एक हेल्दी डिविडेंड भी पे आउट कर रहा है। और अगर यहाँ पे हम लोग बात करेंगे तो जो स्प्लिट और बोनस इशू है उसका भी यहाँ पे कोई भी डिस्कशन नहीं है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं टेक्निकली। टेक्निकली इस स्टॉक में हम लोगों को क्या करना चाहिए, तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो स्टॉक में हम लोगों को क्या देखने को मिला। स्टॉक जो है आपको 251 रुपीस के लेवल से जो है स्टॉक ने यहाँ पे हाई लगाया 861 रुपीस का, यानी कि स्टॉक जो है यहाँ पे मूव किया 600 पॉइंट। स्टॉक अगर 600 पॉइंट नॉन स्टॉप यहाँ पे रैली दिया। अब अगर आप मेरा प्रीवियस वीडियो देखे होंगे तो वहां पे मैंने आपको एक बात बताया था जो स्टॉक में अभी रिट्रेसमेंट पेंडिंग है। जितने भी लोग जो है गिरावट देख के घबराना चालू कर देते हैं उनको पता ही नहीं है जो गिरावट किस वजह से हो रहा है। अगर आपको ये पता चल जाएगा जो गिरावट क्या है, टेक्निकली है फंडामेंटल है, तो फिर आप जो है वहाँ पे पैनिक कम करेंगे। अब यहाँ पे होता क्या है, जब स्टॉक यहाँ पे लगातार ऊपर की साइड जा रहा था, स्टॉक ने यहाँ पे बाइंग करना स्टार्ट किया। क्यों बाइंग करना स्टार्ट किया? 700 के लेवल पे हर जगह बिरला सॉफ्ट का आपको डिस्कशन हो रहा था, 750 के लेवल पे हर जगह हो रहा था, और उस टाइम में हम लोग लगातार वार्न कर रहे थे जो अगर आप बाय कर रहे हैं स्टॉक को तो एसआईपी मोड में कीजिए या फिर आप वेट कर लीजिए रिट्रेसमेंट का। अब अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो बिल्कुल टेक्निकली कोई भी पैनिक होने वाला बात नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे एक डाउनफॉल हुआ, स्टॉक ने यहाँ पे आपको एक रिवर्सल पैटर्न बनाया और ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट अगर देखेंगे तो यहाँ पे 260 के लेवल से स्टॉक ने 860 के लेवल को टच किया, यानी कि 600 पॉइंट का मोमेंटम हुआ। अब अगर 600 पॉइंट का मोमेंटम हुआ, मोर देन 200% का रैली कोई स्टॉक कर रहा है विदाउट रिट्रेसमेंट, तो वहाँ पे रिट्रेसमेंट आएगा और यही रिट्रेसमेंट अब हम लोगों को देखने को मिल रहा है। अब 600 का लेवल भी इंपॉर्टेंट लेवल है क्योंकि ये एक सपोर्ट जोन है। यहाँ पे इससे पहले जो है स्टॉक का 585 रुपीज 85 पैसे का ऑल टाइम हाई था, जिसको कि स्टॉक ने यहाँ पे क्रॉस किया। क्रॉस करने के बाद अगर देखेंगे तो यहाँ पे स्टॉक उसी लेवल को रीटेस्ट करता हुआ दिख रहा है। तो एक परफेक्ट प्राइस एक्शन का फॉर्मेशन हम लोगों को यहाँ पे दिख रहा है। तो क्या इस स्टॉक को करंट लेवल पे ले लेना चाहिए? तो नहीं, उसके लिए हम लोगों को थोड़ा सा वेट करना होगा। वीकली बेसिस पे अगर देखेंगे तो स्टॉक में जो है अभी फर्स्ट टाइम बाउंस देखने को मिल रहा है, लगातार स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो है स्टॉक थोड़ा सा कंसोलिडेट होना चाहिए, एक ट्रेंड लाइन है, जब तक ये ट्रेंड लाइन ऊपर की साइड में ब्रेकआउट नहीं होता है स्टॉक में आपको ट्रेंड चेंज देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे नो डाउट एक बाउंस हो सकता है, वापस से एक सेलिंग प्रेशर आएगा। अगर नेक्स्ट सेलिंग प्रेशर में यहाँ पे अगर स्टॉक इस लेवल को होल्ड कर जाता है और उसके बाद अगर ब्रेकआउट करता है ट्रेंड लाइन को, तो फिर हम लोगों को इस स्टॉक में जो है फ्रेश तेजी देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहली बात, अगर आपने ऊपर के लेवल पे बाई कर लिया है, आप ट्रैप हो चुके हैं, तो थोड़ा सा वेट कीजिए। कंपनी में फंडामेंटली कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है, टेक्निकली स्टॉक में करेक्शन है, इस बात को सबसे पहले आपको नोट डाउन करना होगा। सेकेंड थिंग, अगर आपको एवरेज करना है तो एवरेज करने का अभी सभी सही समय नहीं है, क्योंकि अभी आपको नहीं पता है जो ये लेवल होल्ड करने वाला है या नहीं करने वाला है। अगर इस लेवल का कंफर्मेशन हो जाता है जो ये लेवल होल्ड कर जाएगा, उसके बाद हम लोग इस स्टॉक में बाइंग कर सकते हैं। तो वेट कीजिए आराम से, पेशेंस के साथ, वापस से आपको अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा, stock fresh all time high लगाएगा। तो आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।